इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ticaspan Tablet एंटीप्लेटलेट या ब्लड थिनर नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। यह रक्त वाहिकाओं में हानिकारक रक्त के थक्कों के गठन को कम करता है। यह हृदय रोग वाले लोगों में दिल के दौरे या स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। Ticaspan Tablet का उपयोग हाल ही में दिल का दौरा पड़ने या दिल से संबंधित गंभीर सीने में दर्द यानी कि अस्थिर एंजाइना से पीड़ित लोगों के इलाज के लिए भी किया जाता है, जिनके दिल में स्टेंटिंग हुई है। यह ऐसे लोगों में स्टेंट में एक और दिल का दौरा, स्ट्रोक या रक्त के थक्के बनने जैसी गंभीर हृदय संबंधी समस्याओं को रोकने में मदद करता है। आपका डॉक्टर इस दवा के साथ एस्पिरिन, एक अन्य एंटीप्लेटलेट दवा भी लिखेगा। Ticaspan Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए लिया जा सकता है और प्रत्येक दिन एक ही समय पर नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। आपको अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहना महत्वपूर्ण है। यदि आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो इससे आपको एक और दिल का दौरा या स्ट्रोक होने की संभावना बढ़ सकती है। इस दवा के साथ देखा जाने वाला सबसे आम दुष्प्रभाव रक्तस्राव है। यदि आप अपने आप को काटते या घायल करते हैं तो रक्तस्राव को रुकने में सामान्य से अधिक समय लग सकता है। रक्तस्राव के ऐसे एपिसोड आमतौर पर हल्के होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। कुछ लोगों को इस दवा को लेने के बाद हल्की सांस फूलने की समस्या हो सकती है। हालांकि यह आमतौर पर निरंतर उपचार के साथ अपने आप ठीक हो जाता है। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या रक्तस्राव बना रहता है या यदि सांस फूलना खराब हो जाता है या दूर नहीं होता है। Ticaspan Tablet कुछ लोगों के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर आपको शरीर में कहीं से भी ब्लीडिंग हो रही हो, जैसे पेट में अल्सर या दिमाग में ब्लीडिंग हो, तो इसे न लें। यह जिगर की बीमारियों वाले लोगों के लिए भी अनुशंसित नहीं है। दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।